तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो में बात करने वाले list of government internship programme के बारे में, जिसके अंदर Government Internship के अलग अलग प्रोग्राम के बारे में, अलग अलग इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को यहाँ पर अपडेट करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं बहुत सारे इंटर्नशिप होने वाली है। बहुत सारे इंटर्नशिप के अंदर आप सभी को यहाँ पर Stipend भी प्रोवाइड की जाएगी। इसी के साथ एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन भी इस इंटर्नशिप को कंप्लीट करने के बाद आपको गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी। सो फाइनली शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करने वाले national critical information infrastructure protection centre के बारे में, जो कि NCIIPC internship programme होने वाला है। बता दूं यहाँ पर NCIIPC एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अंदर साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड बहुत सारे अलग अलग एरियाज में इंटर्नशिप को यहाँ पर लॉन्च की गई है। एरिया ऑफ इंटरेस्ट आप लोग देख सकते हैं, ये सारे एरिया ऑफ इंटरेस्ट होने वाले हैं। इन सारे एरिया में आप लोग इंटर्नशिप कर सकते हैं। तो अगर आप लोग इस टाइप की इंटर्नशिप करना चाहते हो तो ये प्रोग्राम आप सभी के लिए बहुत ही सही होने वाली है। अब यहाँ पर बात करते हैं एरियाज ऑफ इंटर्नशिप के बारे में, मैंने आपको बता दी सिक्योरिटी से रिलेटेड होने वाली है, साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड होने वाली है, डाटा सिक्योरिटी से रिलेटेड होने वाली है, डेटा एनालिसिस, क्लाउड सिक्योरिटी, मतलब जो भी इंटर्नशिप आपको इस पे प्रोवाइड की जा रही है वो सारी सिक्योरिटी से यहाँ पर रिलेटेड होने वाली है। अब अगर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए, तो बीटेक, बीई परस्यूइंग और obtained in electronics, computers, MCA, BSc, MSc in computers, IT और रिलेटेड फील्ड। मतलब अगर आपकी एजुकेशन यहाँ पर आईटी से हो रही है तो आप लोग यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो फाइनली अगर बात करें यहाँ पर ड्यूरेशन की, तो आप देख सकते हैं मिनिमम फोर वीक की होने वाली है, मैक्सिमम सिक्स मंथ भी हो सकती है। तो आप लोग मानकर चलिए कि छह मंथ की आपकी यहाँ पर इंटर्नशिप प्रोग्राम होने वाली है। Internship program is available throughout the year. ये internship program throughout the year available रहती है। इस इंटर्नशिप प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए बस आपको यहाँ पर इस मेल आईडी पर पार्टिसिपेट करना पड़ता है, आपको मेल करनी पड़ती है। कैसे पार्टिसिपेट करना पड़ता है आगे मैं आपको बताऊंगा। नीचे और भी कुछ सारी चीजें दी गई जिसे आप लोग एक बार देख लीजिएगा। हाउ टू अप्लाई की अगर बात करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है। यहाँ पर उन्होंने साफ साफ मेंशन कर रखा है, आपको यहाँ पर ईमेल करना होगा through your institute dean's placement office. जो भी आपकी यहाँ पर कॉलेज होने वाली है उसके थ्रू आपको यहाँ पर एक मेल करवाना होगा, जिसके अंदर आपकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर होनी चाहिए, एरिया ऑफ इंटरेस्ट होनी चाहिए। एरिया ऑफ इंटरेस्ट में आप ये सारी चीज़ों में से किसी एक चीज़ को यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान होने वाला है, बस अपने कॉलेज की तरफ से आप सभी को डीन की तरफ से, ऑफिस की तरफ से यहाँ पर अप्लाई करवा देना है। इसके बाद यहाँ पर ये पहली इंटर्नशिप की बात की, लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। अब आते हैं दूसरे इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में, जो कि नीति गवर्नमेंट इंडिया की तरफ से प्रोवाइड की जा रही है, जो कि नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया है। niti Ayog में यहाँ पर हर मंथ इंटर्नशिप प्रोवाइड की जाती है, लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी इंटर्नशिप होती है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक सिर्फ और सिर्फ एक से लेकर के दस तारीख के बीच ही हर एक मंथ ओपन होता है। तो फिलहाल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर होने वाली है। अपने आप कैसे आपको अप्लाई करना है, आप यहाँ पर अप्लाई हियर के इस बटन पर जाकर के जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर पहुंच जाइएगा, जहां पर अप्लाई से रिलेटेड सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी।
सो फाइनली आपको यहाँ पर ऊपर अप्लाई नाउ का बटन दिख जाएगा, अप्लाई ऑनलाइन का बटन दिख जाएगा, जिस पे आपको क्लिक करना है। जिसके बाद सारे इंस्ट्रक्शन को तो सही तरीके से आपको यहाँ पर पढ़ लेना है। वैसे इसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है, क्योंकि ये नीति आयोग की इंटर्नशिप होने वाली है, तो कैसे आपको सारी इन्फॉर्मेशन को फिल आउट करना है एक कंप्लीट वीडियो मैंने आप सभी के लिए बना रखा है। लिंक भी मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, तो एक बार जाकर के उस वीडियो को भी जाकर के देख लीजिएगा। कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, कोई भी ऐसी क्राइटेरिया नहीं होती है। अगर बात करें कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो नीति आयोग के इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अगर आप अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट है, रिसर्च स्कॉलर है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, कोई भी स्ट्रीम हो, कोई भी ब्रांच हो, आप सभी यहाँ पर एलिजिबल होने वाले नीति आयोग के इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए। बस आपको अप्लाई बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पर करनी होती है, अप्लाइंग प्रोसेस थोड़ी सी बड़ी होती है, तो मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा एक बार उस वीडियो को जाकर के देखिएगा जिसमें मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताई है। ये तो बात होगी नीति आयोग इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में। अब तीसरे इंटर्नशिप प्रोग्राम की तरफ हम लोग चलते हैं, जो कि solar energy corporation of India limited government of India की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। तो SECI internship में भी सेम प्रोसेस यहाँ पर होता है। ये भी यहाँ पर एक तारीख से लेकर के दस तारीख हर मंथ यहाँ पर ओपन हो जाती है, मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ एक तारीख से लेकर के दस तारीख के बीच ही यहाँ पर अप्लाई करना होता है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड आप सभी को की जाएगी। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं SECI internship policy के ऊपर, जिसके अंदर इस इंटर्नशिप की क्या क्या पॉलिसी होने वाली है उसके बारे में आपको एक पीडीएफ यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, जिसे आप सभी को एक बार अच्छे तरीके से यहाँ पर पढ़ लेना है। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी, लगभग क्या ऑब्जेक्टिव होने वाला है, क्या पर्पस होने वाला है, ड्यूरेशन और Stipend कितना आपको मिलने वाला है, इसके बारे में भी यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। आप देख सकते हैं amount of rupees five thousand shall be paid as stipend to all engineering graduates and post graduate degree. यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपीज़ तक के Stipend भी प्रोवाइड की जाएगी। इसी के साथ कंप्लीट करने के बाद आपको एक कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, जो कि बहुत ही वैल्यूएबल होती है। अब बात करें ड्यूरेशन कितनी होने वाली, तो ड्यूरेशन में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तीन मंथ से लेकर के सिक्स मंथ के बीच की होने वाली है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ for MBA student minimum seven weeks to six month की यहाँ पर होने वाली है। कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। MTech student, engineering student, BTech student, MBA student आपसे भी यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं। तो अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है, तो सिंपली यहाँ पर आपको रजिस्टर का एक बटन दिख जाएगा इसके ऑफिशियल साइट पर। यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद इस पेज पर पहुंच जाना है, जहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन के साथ यहाँ पर अपने फॉर्म को फिल करना है। यहाँ पर आप लोग अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को भी जरूर मेंशन कीजिएगा, जिस एरिया में आप लोग इंटर्नशिप को करना चाहते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर SECI के लिए भी इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
सो फाइनली नेक्स्ट इंटर्नशिप हमारी आती है summer internship scheme of DGFT की तरफ से। DGFT के बारे में आप सभी को बता दूं, directorate general of foreign trade होने वाला है, जिसके अंदर इंटर्नशिप प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है। क्या ऑब्जेक्टिव होने वाले जिसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा। मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में यहाँ पर बता देता हूँ। अगर आपके फील्ड, अगर आपकी ब्रांच यहाँ पर पॉलिसी, इकोनॉमिक्स, फाइनेंस, मैनेजमेंट होने वाली है, लॉ होने वाली है, बीटेक होने वाली है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बस आपकी कॉलेज यहाँ पर AICTE के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए। इसी के साथ ड्यूरेशन की अगर बात करें तो इस इंटर्नशिप की duration maximum period of one month for summer internship program सिर्फ और सिर्फ एक मंथ की शॉर्ट ड्यूरेशन की होने वाली है। 20 जून से लेकर के 20 जुलाई को यहाँ पर होने वाली है। इसके बाद आप देखेंगे डिक्लेरेशन ऑफ सेक्रेटरी, यहाँ पर जाकर के आप लोग पढ़ लीजिएगा और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। अब बात करते हैं सर्टिफिकेट ऑफ इंटर्नशिप के बारे में, तो आप देख सकते हैं certificate will be issued to the interns on satisfactory completion of their internship. अगर आप इस इंटर्नशिप को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेंगे तो आप सभी को यहाँ पर एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन भी दिया जाएगा। मोड ऑफ एप्लीकेशन की अगर बात करें तो interested student can email their scanned application. यहाँ पर आपको अपने स्कैंड एप्लीकेशन को, अपने सीवी को यहाँ पर इस मेल आईडी पर भेजना होगा। सो फाइनली अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। आप सभी को बता दूं, अगर आपके एप्लीकेशन को यहाँ पर सबमिट कर लिया जाएगा, अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो आप देख सकते हैं actual offer letter will be send to the selected candidate on email only. जो भी आप अपने ईमेल आईडी को यूज कीजिएगा उसी पर आपकी ऑफर लेटर को यहाँ पर सेंड कर दी जाएगी। अगर बात करें आपको यहाँ पर Stipend कितनी दी जाएगी तो आपको दस हजार रुपए पर मंथ यहाँ पर Stipend दी जाएगी। Apart from this there will be no other, यहाँ पर और भी कोई और पेमेंट आपको नहीं दी जाएगी, सिर्फ और सिर्फ दस हजार रुपए तक की आपको यहाँ पर Stipend हर एक मंथ के लिए प्रोवाइड की जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर DGFT के इंटर्नशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। सो फाइनली यहाँ पर आप बात कर लेते हैं competition commission of India internship programme के बारे में। एप्लीकेशन ओपन है। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाली है। तो आप लोग अगर इंडियन स्टूडेंट है, इंडिया में आप लोग रहते हैं, इंडिया के नेशनल्स हैं, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ internship is open to student from recognized institution and universities with exposure to competition law. अगर आप लोग कंपटीशन लॉ के स्टूडेंट हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Student with a placement in hand are not eligible. अगर आपकी जॉब यहाँ पर लग चुकी है तो आप लोगों को यहाँ पर अप्लाई नहीं करना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ये सारे एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने वाली है, जिसमें कि एम ए एम एस सी होने वाली है, एम बी ए होने वाला है, लॉ से रिलेटेड अगर आपने कोर्स कर रखा है, एम ए एम एस सी कर रखा है, प्रोफेशनल कोर्सेज अगर आपने कर रखा है, student of final group of chartered accountancy और कॉस्ट अकाउंटेंसी और कंपनी सेक्रेटरी, यहाँ पर और भी एक प्रोफेशनल कोर्सेज में अगर आप लोग इनरोल है तो भी आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो आप अपने हिसाब से देख लेना, अगर आप इस सारे कोर्सेज के लिए इनरोल है तो आप लोग यहाँ पर इस इंटर्नशिप के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। स्कीम की अगर बात करें तो internship is normally for a period of one month. यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वन मंथ की इंटर्नशिप आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी।
इसी के साथ अगर बात करें there will be short introduction programme on provision of Competition Act 2002 on the first day of internship. पहले दिन अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो जो भी आपकी फर्स्ट डे होगी जिसके अंदर आपको यहाँ पर कुछ प्रोग्राम के बारे में बताया जाएगा, कैसे आपको अप्लाई करना उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड कर रखी है। आप देख सकते हैं application can also be email, application को आप लोग ईमेल यहाँ भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर और भी कई सारी इन्फॉर्मेशन दी गई जिसे आप लोग एक बार अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे किस तरीके से आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। इसी के साथ कैसे अप्लाई करना है तो सिंपली आपको अप्लाई नाउ के इस बटन पर जाकर के क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे डिटेल्स फिल करनी होगी। सारे डिटेल्स को एक एक करके अच्छे तरीके से आप लोग फिल कर सकते हैं। फोटो, सीवी वगैरह को ऐड करने के बाद आप लोग नेक्स्ट करिएगा। सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद आपको एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। यहाँ पर भी आपके मेल के थ्रू पता लग जाएगा अगर आप यहाँ पर इस इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए सेलेक्ट होंगे। तो ये तो हमने बात कर ली competition commission of India internship programme के बारे में। अब बात करते हैं centre for trade and investment law के इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में जो कि ओपन हो चुकी है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग ब्राउज़र को डाउनलोड भी कर सकते हैं। ब्राउज़र में अगर आप लोग जाइएगा तो यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो यहाँ पर एक बार अच्छे तरीके से ब्राउज़र को आप लोग जाकर के देख लीजिएगा। यहाँ पर भी आपको सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलने वाला है और भी कई सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। सो फाइनली इस इंटर्नशिप में अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, to apply for this internship please send your application at जो भी ईमेल यहाँ पर दी गई है उस ईमेल आईडी पर आपको एप्लीकेशन को यहाँ पर सेंड करना होगा। कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्राइटेरिया होने वाला है, इस साइड में आपको ब्राउजर के इस पेज में पहुंच जाना जहां पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो एक बार इस सेक्शन को भी आप लोग जाकर के देख लीजिएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंटर्नशिप प्रोग्राम के बारे में जो कि internship programme at Indian patent office के होने वाली है, जिसमें कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है, क्या ऑब्जेक्टिव होने वाला है, कौन कौन से लोग एलिजिबल होने वाले हैं आप देख सकते हैं। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है, अगर मास्टर ग्रेजुएशन कर सो फाइनली अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर internship programme at Indian patent office के बारे में, जिसके अंदर कौन कौन से लोग एलिजिबल होने वाले हैं। आप लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एक बार जाकर के चेकआउट कर लीजिएगा। कितने नंबर ऑफ इंटर्न को यहाँ पर हायर किया जाएगा। The duration of internship shall be per requirement of the course. So finally अभी यहाँ पर दूसरा इंटर्नशिप की बात करते हैं जो कि हमारी लास्ट इंटर्नशिप प्रोग्राम होने वाले internship programme at the Indian patent office, जिसके अंदर कौन से लोग यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं आप देख सकते हैं। थोड़े नीचे जाने के बाद यहाँ पर can be citizen of India is pursuing और completed post graduation doctoral studies in science और graduation post graduation doctoral studies in engineering और technology, graduation post graduation डॉक्टरल स्टडीज इन लॉ, अगर आप लोग यहाँ पर ये सारे कोर्स को कर चुके, आपकी अगर डिग्री यहाँ पर ये सारी है, इस ब्रांच में अगर आप लोग इनरोल्ड है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ ड्यूरेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर ड्यूरेशन को इन्होंने मेंशन नहीं किया है। रिक्वायरमेंट के बेसिस पे आपकी ड्यूरेशन कितनी होने वाली इसे यहाँ पर रखा जाएगा। इसी के साथ प्लेस ऑफ इंटर्नशिप की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं आईपी ऑफिस दिल्ली होने वाली है, मुंबई होने वाली है, कोलकाता होने वाली है, चेन्नई होने वाली है, नागपुर होने वाली है। मतलब ये इन ऑफिस इंटर्नशिप होने वाली, बहुत ही अच्छी आपकी एक्सपीरियंस होने वाली है, बहुत सारी नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। एप्लीकेशन को आपको यहाँ पर भी क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे एक मेल आपको प्रोवाइड की जाएगी, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन को फिल करके सेंड कर देना है। इसके बाद अगर बात करें यहाँ पर आपको लीव वगैरह कितनी दी जाएगी तो यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जा रही है। इसी के बाद यहाँ पर आउटकम ऑफ द इंटर्नशिप की क्या आउटकम होने वाली ये भी आपको बताया जा रहा है। अगर बात करें सर्टिफिकेट के बारे में तो upon successfully completion of internship a certificate will be issued by the head of the office where the intern has intern. जिस भी जगह पर आप इंटर्नशिप कीजिएगा वहाँ के जो हेड होंगे उनके थ्रू आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो फाइनली कुछ इसी तरीके से आप लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अलग अलग इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। इनकेस अगर कोई भी डाउट रह जाती है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज की वीडियोस आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।